नमस्कार विद्यति मित्रो आजी आपने धराण 8 प्रक्राण 10 तरुन अवस्ता तरप तो मित्रो बाल्य अवस्ता पछी तरुन अवस्ता युव अवस्ता एरीते अलग-अलग अवस्ता वावती होई छे तो आपने आजे भणवानू छे तरुन अवस्ता तरप तो मनुस्यों तेमाज घणा बदा अन्यों प्राणियों एक नीचीत आयूस्यों सुधी पहुँची ने 25 प्रजनन करता होई छे के कोई पन कारियों माटे एक 24 प्रकानी अवस्ता होई छे जेना काराणे आपणा शरी नियंदर अमग प्रकानी क्रियाव मां परीवतन आवतो होई छे तो अहिया छे के मानव सरीर्मा थता एवा परिवतन अभ्यास करवानों छे आजे आपड़े के जेना पछी प्रजनन माटे शक्षम बने छे अने मनुस्यनना प्रजनन अंगविश्य आपड़े प्रक्राण 9 मा सिखी गया छेने प्रक्राण 10 जे चे तरुना अवस्ता तरपके तरुना अवस्तामा ज्यारा प्रवेस करिये छे त्यारेमा सू फेरफाल थाई छेमा अंतरस्त्राव विश्यनी चर्चा अने जे बालक मा थनारा परिवत्तन चेनी महत्वनी भुमीका सू छे जेना कराणे बालक ना विकास हैन ते पुक्त बनी जाई छे एनना विश्य आपड़े जोवानूं छे तो जोई ए तरुना अवस्ता तेमाज योवाना रंब के बाल्य अवस्ता पची तरुना अवस्ता अनि योवाना रंबनी सरुवात थाई छे तो जो ये अहिया एक माहिती आपणे समझवा माटे आपेली छे के बुजो तेनो बार्म जन्म दिवस उजवी रहियो तेटले के कोई पन बालक जे छे ए बार वरस्ता थाई तेना पची इमना सरीनी अंदर अंगों मा बदलाव आउतो होई छे अने एजे बदलाव आवे छे एने जापडे तरुण अवस्ता कहिये छे एज रिते चो ये जन्म दना समय थी लाई ने आपणा सरीनी अंदर रुद्धी चालू थाई जाई छे परन्तु 10 के अग्यार वरस्त ना आयुस्य पची रुद्धी मां एका एक जड़प आवी जाई छे एने रुद्धी देखावा लागे छे तो केम आवुथाई छे कारण के बाल्य वस्ता तिला इनने तरुण अवस्ता मां प्रवेस्वाना चे वर्ष छे ए 10 के अग्यार वरस्त ना आयुस्य पची रुद्धी रुद्धी प्रक्रियानो एक भाग छे के शरीर मां जे परिवतन थाई छे ए परिवतन एक वर्वद्धी प्रक्रियानो भाग छे तेवो आ बाबदन संकेट छे के तमें बालक नथी रहिया परन्त तमें हवे पुक्त अवस्थामा प्रवेश्वा जय रहिया छो आपड़ा सरीर मा थता आ परिवत्तन जे छे के रुद्धी जे छे एक कुद्रती प्रक्रिया छे जीवन कार्णी आ अवस्थामा शरीर मा एव परिवत्तन थाई ने प्रजननी परिप्रक्वता प्राप्त थाई छे क्यों 11 वरस्थी जे आपड़ा सरीनी अंदर फेरफार थता होई छे ए जे छे ए अवस्थान आपड़े तरुण अवस्था तरीके उलकी सेकिये तरुण अवस्था लगभग 11 वरस्थी उमर थी प्रारम थाई ने अढ़ार के 19 वर्षनी उमर शुदी रहे छे आवधी तरुण कहवाती होवा थी ते अवस्थाना बाळँ कंने तरुण अपन कहवामा आवे छे और आवस्था जे छोकराव मांजे चे ये 1 के बे वरस्थ 52 वर्थाई चे जयारे चोकरियो माँ आवस्था चोकरावनी सापेक से एका एक के एक के बे वरस पहला ज प्रारम थई जाई छे आ थी चोक्रावने चोकरियों माजे तरोणा अश्तानी अवधी छे ए जुधी जुधी होई छे तरोणा अवस्ता दर्म्यान मनुस्यना सरीर मा अन्नेक बदलाव आवता होई छे आने आव बदलाव योवाना रह्म्बनों संकेत आपे छे के बाल्य अवस्ता पछी उरुधी थेने तरोणा अवस्तामा प्रवेश करिये छे तरोणा अवस्ता पछी योवाना रह्म एटले के योवा अवस्ता परिपकवतामा अपने प्रवेश करिये छे तेमा थी सोथी महत्वानों परिवत्तन छे चोकरा तेमा चोकरियोमा प्रजन सम्तानों विकास के योवाना रंब नी जारे सरुवा थाई छे त्यारे प्रजन सम्तानों विकास तेलो एमा जोवा मले छे तोरुनमा प्रजनाल परिफक्वार्तानी साथेच योवाना रंब जेचे ए समाप्त थेजाई छे तो विद्ध्यात्यमीत्रो आपणे होवे छो ये योवाना रंब मा थता फेर फार तो प्रथम छे उचाई मा वधरो, कि युवाना रम्भ मा जैरे फिरखार थाई छे त्यारे उचाई मा पण वधरो थाई उचाई मा एका एक वधरो योवाना रम्भ दर्मियान थतो सोती मोटो देखी तो बदलाव छे आ समये सरी ना लांबा हाड़कावो तेमज हाथ औने पग ना हाड़कावो नी लंबाई मा वधार थतो होई छे जी व्यक्ति नी उच्चाय बतावे छे अने आपन ये उधारन प्रवती ची 10.1 द्वार आपन उच्चाय नी माहे तिया पेली छे के छोकरावो मा उच्चाय नी चोकरी नी उच्चाय मा के ज्यारे आट वहस नी चोकरी होई तेमा सित्तो ते टकान वधार थेलो जो अमले छे तियारे छोकरावो मा बोतेर आरी ते अमा उचाय मा बदलाव आवे छे जियारे योवान रम्मा फेरफार थाई छे प्यारे प्रोरूती 10 पॉइंट एकना अधार आपणने अईया आले खापवा माईवो छे जिये ब्लू कलर थी देखाई छे आ चोकर्यों मा उम्मर नी साथे उचाय मा थतो फेर फार अने बोईस मा उम्मर नी साथे उचाय मा थतो फेर फार विशे नी माहिती आपवा मावी छे स्वर्वात मां चोकर्यों चोकरावनी सर्खामनी मा वधैर जडव थी वधेछे ये चोकर्यों जडव थी वधें छे परंतों अधार वर्ष लग भग अधार वर्ष नी उमर सुदि बन्ने पोता नी महतम उचे प्राप्त करी लेता होई चे बनने एटले के छोकराव अने छोकर्यों अलग-अलग व्यक्तियों नी उच्छाइमा रुद्धीन दर पन जुदो-जुदो होई छे केटलाग युवानरम मां तीवर गती थी वधे छे तथा त्यार पची तेनी गती धीमी पड़ी जाई छे ज़्यार एक एटलाग दीरे-धीरे व्युद्धी पामे छे धीमी वुद्धी, जल्पी वुद्धी एजे छे ए शरीन ना बद्धा अंग समन दर वुद्धी करी सकता नथी के मावुथाई छे कारण के क्यारेक क्यारेक तरुन ना हाथ अथवा पग सरी अन्यों अंगनी सापेक से मोटा देखाई छे परंत बीजा अन्यों भागवपन जलबती रुद्धी करी ने सारीरी प्रमान ने संतुलित करे छे पईन आमें शुढ़ोर थे जाई छे एतले के बाली अवस्ता तरुन अवस्ता पची एमनुजे सरीर छेनो विकास थवाने काराणे ए सरीर जे छे सुढ़ थे जतु होई छे त्यारे कोई व्यक्तिनी उचाई तेना परिवार ना कोई शब्रियो शाथे शमान होई छे तेनु काराण ए छे उचाई माता पिता द्वारा प्राप्त थता जनीन ने आधरे परंतो रुद्धी मा आवस्त संतुलित आहार पर आवस्यक छे के ते हालकावो, स्नायुओ औने सरीन अन्यो भागोने योग्यो रुद्धी करवा माटे प्राप्त पोसन पूरुपाडवा मा मदद करे छे होवे छो ये सारीक आकार मा बदलाव के एकायक उचाई मा वधर थिया बाद सारीक आकार मा प्रण बदलाव थतो होई छे के बालक जे छे युवान रम मा प्रवेस करी चुक्या छे त्यारे एमना रुद्धी न कारणे खोबानो भाग फेलाईने पोहलो थेई जाई छे अने छोकुरियो मा कम्बन नीचेनो भाग पोहलो थेई जाई छे रुद्धी न कारणे चोक्राव मा सरी न स्नाईवन विकास चोकर्यों ने विकास नी सर्खामनी वधू होई छे अने तरुण अवस्तामा चोकरा ने चोकर्यों मा जोवा मलता बदलाव अलग-अलग होई छे होवे छो ये अवाज मा बदलाव केटलाग चोकरावन अवाज फाटवा लागे छे योवा नरम मा स्वर पेटी एटले के कंठस्त रुद्धी नी सर्वा थाई छे तमें पन अनुभो करियो हसे के अमना तमने अनुभो ठतो जोवा मलसे चोकरावनी स्वर पेटी विकास पामी ने अपेक्सा कृत मोटी थे जाई चोकरावनी स्वर पेटी तेना नाना कदनेली दे मांड देखिती हो जोवा पामी ने अपेक्सा कृत मोटी थे जाई छे सामने रिते चोकरेण अवाज उचो अने तिनो होई छे ज्यारे चोकरावनी अवाज भारे होई छे तरुन अवस्ताना छोकराओं मां क्यारेक स्वर पेटीना स्नायों मां अनियंत्री रुद्धी थेई जाई छे अने अवाज घोगरो थेई जाई छे के तरोण अवस्ताना मज्यारे छोकर प्रवेस करे छे त्यारेस नाईवो अनियुंत्री त्रीते रुद्धी थवाने कारण अमुक समय माटे अवाज घगर थाई जाई छेने केटलाग दिवसो के अठाले पची अवाज सामान्य थाई जतो होई छे आ क्रूती मा अपनने चोकरावन कंठ मलिमा थेली रुद्धी विशने आ क्रूती बतावेली छे होवे छो ये प्रस्वेद औने तेली ग्रंथियोनी क्लिया सिल्तामा वधार प्रस्वेद औने तेली ग्रंथियोनी स्त्राव जे छे तरूना अवस्तामा वधी जाई छे औने आ ग्रंथियोनी वधारे पड़ती क्रिया सिल्ताने कारणे व्यक्तिना चेरा पर फोल्योनी कील वगरे वधारे चुवा मले छे प्रजनन अंगनो विकास के तरूना अवस्तामा थता फेर भारवबात मा न प्रजनन अंगनो भ्यास करिये तो योवा नरममा नर प्रजनन अंगनो जेवाके शुक्रपिन औने मादा प्रजनन अंग जेवुके अन कोस तो नर प्रजनन अंग मां सुक्रपिन ते मज सिसन सम्पून तह विक्सित थय जाई छे अने सुक्रपिन मांथी शुक्र कोषनो उत्पदन सरू थय जाई छे ए जरी ते मादा प्रजनन अंग मां अंड कोष परिपको थवा लागे छे अने अंड पिंड मा थी अंड कस्मों मुक्त थवानू सरू थाई जाई छे के नर प्रजनन अंग द्वारा सुक्र पिंचेना द्वारा सुक्र कस्मों त्वदन थाई छे द्यारे मादा प्रजनन अंड कस्मों अंड कस्मों मुक्त थवानू सरू थाई जाई छे ज्यारे बालकमा मानसीक बोधी तेमा सवेदनात्मक परिक पक्वता प्राप्त करे छेटले के तरुणावस्तानी व्यक्तिनी विचाक सनीमा परिवत्तनी पन आयेक अवस्था छे के ज्यारे तरुणावस्तान व्यक्ति जी छे पहलानी सापेक से किसर वधारे स्वंतत्रते बज पत्तानी तरफ वधारे सचेत होई छेटले की कोई पन मुस्केलीनी सामनों करवामा टे ए पते मुझ्वनमा होई छे तेना मा बोधिक विकास पन थाई छे ते थी ते विचारवामा वधारे समय ले छे वास्तोमा कोईपन व्यक्ति ना जीवनमा सावेदिक के कोईपन बाबतन डिसीजन लेवामा वधारे समय लागतो होई छे छे मा तेना मगजनी सीखवानीक सम्थाज्य छे ए सावेदिक होई छे अने क्यारेक क्यारेक तरुण सारेरिक अने मानसिक बदलाव प्रतिये अनुकुल थवानों प्रयत्न करे छे तरुण होवाने नाते तमारे इनुस्तमज जुजोई एक असुरक्सित मेसीज करवानों कोईपन कारण नथी परन्तो तरुण अवस तामा बदलाव ने कारण एक कुद्रति बदलाव छे जे सारेरिक रुधीना कारण उत्पन थाई छे हवे जुए गण जातियो लक्षन अने गण जातियो लक्षन भणता पेला आपने धरन आटमा प्रक्रण नोमा सुक्रपिन अने अन्डपिन ना प्रजनन अंगो विश्य अभ्यास करियो छे ते जन्यों जेवा के शुक्रो कोस अने अन्ड कोस उत्पन करे छे एटले के शुक्रो पिन द्वारा शुक्रो कोस अने अन्ड पिन द्वारा अन्ड कोस उत्पन थाई छे योवान रम्बा चोक्रियो नो स्तन विखास थवा लागे छे चोकराओना चेहरा पर वार उगवा लागे छे एटले कि डाडी औने मूझ उगवा लागे छे। ફેર ફારો થતા જોમલે છેજેને ગોણ જાતયો લક્ષન ગેવામાં આવે છે तरुन अवस्तामा थता आ बदलाव अंतस्त्राव द्वारा नियंत्रित होई छे अने अंतस्त्राव जे छे ए राशानी पदार छे ते अंतस्त्रावी ग्रंथिय द्वारा स्त्राव पांतव होई छे अने अंतस्त्रावी तंत्र द्वारा उत्पन थाई छे योवार रंबनी साथेज सुक्रपिन ए नर अंतस्त्राव छे औने नर अंतस्तामा टेस्टोस्टेरणनु निर्मा चालू करीदे छे जहारे चोकर्यों मा बदलावनु काराण ए छे के एमा अंडपिन ए मादा अंतस्त्राव छे औने मादा अंतस्त्राव द्वारा इस्ट्रोस न नाम नो श्त्राव उत्पन ठाई छे छे स्थन विक्सित थाई जाई छे अने दूद स्थावी ग्रंथियो नी अंदर स्थन नी अंदर विक्सित थाई जाती होई छे आ अंत्रस्त्रावना उत्पदन के उत्पदननों नियंत्रण ए एक अन्य अंत्रस्त्राव छे पिच्चुटरी ग्रंथि माथी थाई छे 3. અન્તસ્ત્રાવો વીદે આપણે જોયું, કે નર અન્ત્ત્ત્ત્ત્ત્રાવ્ તરીકે સ્ત્ત્ત્ત્ત્ત્ત્ત્ત अंतस्त्रावनों फाळों के जी अंतस्त्राव उद्भन थाई छे एक रिते काडियों करे छे तो छोaks ये के अंतस्त्रावी ग्रण्ठीयों अंतस्त्रावंने रूधीर मा सीधा ठालवे छे, अने जेना करने सरीर ना विशिष्ट लक्सियांग स्थर येटले कि जे भाग मा ए अंतस्त्राव ने जोको श्थान पर पहुंच आड़े छे अने ए स्थान पर पहुँची ने ए साथे प्रतिक्रिया करे छे अने आपणान शरीर में अन्नेक अंतस्त्रावी ग्रंथियो के नलिका विहिन ग्रंथियो छे सुक्र पिंट ते बज अंड पिंट जातियो अंतस्तावने उत्पन करे छे जे माधाने नर्ने अलक करे छे अंत्रस्त्राव गण जातियो लक्षण माटे जवाबदार छे जाती अंत्रस्त्रावोपां पिच्चुटरे ग्रंथी द्वारा स्त्रावित अंत्रस्त्रावना नियंत्रण मा होई छे कि जे अंत्रस्त्रावोद पन्थाई छे ए पिच्चुटरे ग्रंथी द्वारा स्त्रावित अंत्रस्तावना नियंत्रण मा होई छे अने एक अंतरस्ताव अंड पिंड मां अंड कोस ते मज सुक्र पिंड मां शुक्र कोस ना परिपक्वने नियंत्रीत करे छे कई ग्रंथी तो पिच्चुटरी ग्रंथी होवे जवनुछे विद्या थिमित्र मनुस्यों मां प्रजुनन कालनी अवधी तोचो ये के जैरे तरुणना शुक्र पिंड तथा अंड पिंड पिंड जन्यों उत्पन थवा लागे छे त्यारे प्रजुनन योग्यों थेजाई ये एटले केम नी परीपकवत अवस्ता जे चे ए योग्य बन्य चे अने जण्योंनी परीपकवत तेमाच उत्प्पद निक्समता पूरूस मां श्त्रियों नी सर्खाम्रिये वधारे होई छे एटले के जी सुक्र पिंड माथी सुक्र कस उद्पन थवू अन पिंड माथी अन कस उद्पन थवू ए नी शर्खामनी जे छे ए पूरुस मा स्त्रियों नी शर्खामनी वधारे होई छे स्त्रियों मा प्रजनन अवस्तान प्रारम योवानारं एटले के 10 थी 12 वर्ष्णी उम्मर थी थेई जाई छे साम्मेन्यरी ते 45 थी 50 वन्नी उम्मर सुदी आ चाल्या करे छे अंड कसो मा परिपकवध्य थाई छे एमा अंड पिंड मा एक अंड कस परिपकवध्य थाई छे तथा ए लगभग 28 थी 30 दिवस ना अंत्राल पर कोई एक अंड पिंड द्वारा मुक्त थाई छे आ शमाई मा गर्वास नी दिवा जाड़ी थे जाई छे ते अंड कस ना मुक्त थया बाद युगमन अजने ग्रहन करिशके तेना फर्षर रुपे गर्वधारन थाई छे अंड कस नुँ फलन न थाई तेविस्तिती मां अंड कस तता गर्वास वेनु स्तर जे छे ए मोटू तेमाज रुधी रुपे नियों साथे टुटवा लागे छे तेना थिस्तियों मां रोक्त स्त्राव थाई छे जेना आपड़े रुधी रुथू स्त्राव अथवा रोजो स्त्राव कहिए छे रुथू स्त्राव लुख भग 28.3 दिवस मां एक वार थाई छे पेहलो रुतूस्ता योवानारंब थी सर्वत मां थाय चे जेने रोजो दर्शन कहे चे अने पिस्तालेस्ती पचास्वन्नी उम्मरे रुतूस्तां नू बंद थैजाए छे जेने बंद थवानी क्रियाने रोजो निवुरुती कहे चे प्रारवमा रुत्तु स्त्राव चक्र अन्यमित होई सके छे तथा तेने नियमित होवा माटे केटलो शमय लागे छे रुत्तु स्त्राव चक्रनू नियंतरण अंतो स्त्राव द्वारा थाई छे आ चक्रमा अंड कस्णू परिपक्व थवू, तेनू मुक्त थवू, गर्बासर नी दिवालनू जाडू थवू, तेमाज फलन न थवानी स्थितिमा तेनू टूटवू वगेरे तेमा सामेल छे, जो अंड कस्णू फलन थई जाय, तो ते विभाजन करे छे, तथा गर्बासर विकर्स थवा मांटे स्थापिक थाई छे